नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel Raghav palm analyst पर। अगर आप भी अपने पाम का एनालिसिस करवाना चाहते हैं तो मैंने अपनी सारी वीडियोस के डिस्क्रिप्शन में अपना कॉन्टैक्ट नंबर छोड़ दिया है, आप उस पर संपर्क करके अपने पाम की वीडियो बनवा सकते हैं। दोस्तों, ये एक मेल राइट हैंड पाम है, इनकी उम्र अभी इक्कीस वर्ष है और इनके हाथ का विश्लेषण करवाने के लिए आया मेरे पास। तो चलिए दोस्तों, इनके हाथ का विश्लेषण करके पामिस्ट्री के बारे में कुछ नया सीखने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले नज़र डालेंगे तो ये पाम पूरा रेक्टेंगल ऐसे लोग अगर बिजनेस करें तो किसी भी प्रोडक्ट की सेल्स और मार्केटिंग कर सकते हैं। ऐसा बिजनेस करके ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में उस बिजनेस से सर्वोत्तम लाभ उठाते हैं। इसी के साथ साथ उंगलियों की शेप बता रही है कि ऐसा व्यक्ति समय पर निर्णय नहीं ले पाता है, मतलब जल्दबाजी में कभी-कभी कुछ ऐसे निर्णय ले लेता है जिसकी वजह से ऐसे व्यक्ति को नुकसान उठाना पड़ता है। तो भावुक होकर या फिर जल्दबाजी में कोई भी निर्णय ना लें। शुक्र पर्वत अगर हम देखेंगे तो आड़ी टेढ़ी रेखाएं, जब ऐसी आड़ी टेढ़ी रेखाएं होती हैं तो व्यक्ति जब भी कोई नया काम करता है तो सौ टांग खींचने वाले पहले आते हैं, एक काम करने में सौ रुकावटें पहले आती हैं। और ऐसा व्यक्ति लग्जरी को चाहता है, लेकिन लग्जरी को पाने में ऐसे व्यक्ति को बहुत मेहनत करनी पड़ती है और कठिन परिश्रम के बाद ही ऐसे व्यक्ति को लग्जरी का आनंद मिल पाता है। ऐसे व्यक्ति लग्जरी के काफ़ी शौकीन होते हैं, लेकिन किसी भी लग्जरियस आइटम को पाने के लिए ऐसे लोगों को मेहनत करनी पड़ती है। इसी के साथ साथ जब ऐसी आड़ी टेढ़ी रेखाएं हों तो व्यक्ति के व्यक्ति के वैवाहिक जीवन में भी, अपने जीवन साथी के साथ संबंधों में भी थोड़ी बहुत कमी देखी गई है। चंद्र पर्वत काफ़ी बढ़िया, जब ऐसा चंद्र पर्वत होता है व्यक्ति के हाथ में तो ऐसे व्यक्ति को, ऐसे व्यक्ति के अपनी माँ से काफ़ी अच्छे संबंध होते हैं। इसके साथ साथ व्यक्ति की निर्णय शक्ति ठीक ठाक होती है, दूध से बनी हुई वस्तुएं अच्छी लगती हैं और नई नई चीज़ें करने का शौक होता है। बाहरी मंगल भी नॉर्मल है। जब ऐसा बाहरी मंगल होता है तो व्यक्ति की कम्युनिकेशन स्किल्स नॉर्मल होती हैं और सामने वाले व्यक्ति पर अपना पहला इंप्रेशन काफ़ी अच्छा दे देते हैं। इसी के साथ साथ ऐसे व्यक्ति पे जब वक्त की मार पड़ती है, जब बुरा समय आता है तो ऐसा व्यक्ति अपने बुरे समय से, अपने संघर्ष से घबराता नहीं है, परेशान नहीं होता है, अपने बुरे समय से लड़ता है और एक समय पर जीत भी जाता है। अंदरूनी मंगल पर देखेंगे तो काफ़ी चिंताएं रेखाएं हैं। जब ऐसी चिंता रेखा होती है तो व्यक्ति के दिमाग में किसी ना किसी बात की टेंशन, किसी ना किसी चीज़ को लेकर परेशानी चलती रहती है। ऐसा व्यक्ति जब भी फ्री बैठता है या खाली होता है तो उसके दिमाग में टेंशन होती है।
तो अभी से एडवाइस दूंगा, छोटी छोटी बातों की टेंशन ना लिया करें, इससे और कुछ नहीं है, इनकी मेंटल हेल्थ को ही नुकसान पहुंचेगा। और ये जो रेखाएं हैं ये इनकी जीवन भर हैं, तो कभी ना कभी ऐसा होगा कि कभी फ्री माइंडेड नहीं बैठ पाएंगे, छोटी छोटी बातों की टेंशन या फिर डेली बेसिस पर थोड़ी बहुत प्रॉब्लम्स इनके जीवन में चलती रहेंगी। गुरु पर्वत, गुरु पर्वत काफ़ी अच्छा है, लेकिन यहाँ से उभरा हुआ है तो थोड़ा मनी माइंडेड बनाएगा इनको। ऐसे व्यक्ति पैसे के बारे में काफ़ी ज़्यादा सोचता है और एक बहुत ही बढ़िया साइन दोस्तों, जब ऐसा ट्रायंगल बन जाए गुरु पर्वत पर तो व्यक्ति सफल ज़रूर होता है। ये ट्रायंगल सफलता की निशानी होती है। ऐसा व्यक्ति कुछ भी करे, बिजनेस करे, जॉब करे, कुछ भी करे, ऐसे व्यक्ति को सफलता ज़रूर मिलती है। इसी के साथ साथ शनि पर्वत पर भी इनकी भाग्य रेखा दो हिस्सों में टूट रही है। ऐसे व्यक्ति का बुढ़ापा काफ़ी आनंद में जाता है और ऐसे व्यक्ति अपनी जवानी से ज़्यादा इनकम अपने बुढ़ापे में करते हैं, लेकिन वहीं इनकी भाग्य रेखा पर कट भी लग रहा है, वो भी दो जगह। तो बुढ़ापे में आर्थिक नुकसान झेलना पड़ेगा इनको, लेकिन इतनी कोई बड़ी बात नहीं क्योंकि बुढ़ापे में इनकी भाग्य रेखा भी काफ़ी अच्छी है। इसके साथ साथ देखेंगे एक शुक्र वलय का निर्माण हो रहा है, अभी पूरा नहीं हुआ है। जब ये बन जाएगा तो ये भी इनकी एक दूसरी धन रेखा होगी जिससे इनको काफ़ी ज़्यादा पैसा मिलेगा। हाथ में सूर्य पर्वत पर एक सूर्य रेखा है, इस फोटो में दिख रही है हल्की हल्की, लेकिन ऐसा लग रहा है कि ये सूर्य रेखा पहले ज़्यादा डार्क थी, अब ख़त्म हो रही है। तो जब हाथ में ऐसी सूर्य रेखा होती है तो व्यक्ति को समाज में मान सम्मान इज्जत सब कुछ मिलता है। ऐसा व्यक्ति जितना एक्सपेक्ट करता है कि मुझे समाज में इतना मान सम्मान इज्जत पैसा मिलना चाहिए, ऐसे व्यक्ति को सारी चीज़ें मिलती हैं। जब हाथ में हृदय रेखा से निकलकर कोई भी रेखा इस तरह सूर्य रेखा में मिल जाए तो व्यक्ति के लव मैरिज होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। हाथ में बुध पर्वत नॉर्मल है, लेकिन अगर इस पर एक दो खड़ी रेखा होती तो काफ़ी अच्छा होता, लेकिन ऐसा बुध पर्वत भी ऐसे व्यक्ति को बिजनेस में थोड़ा नुकसान करवाएगा, क्योंकि हाथ में बुध पर्वत पर सीधी एक दो खड़ी रेखा होना ज़रूरी होता है। गुरु की उंगली टिल्ट हो रही है, जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी ये व्यक्ति धार्मिक बनते जाएंगे और भगवान के प्रति धर्म आस्था में बढ़ती चली जाएगी। सूर्य की उंगली का फर्स्ट लाइन दिख नहीं रहा है, मेरे हिसाब से ये ऊपर की तरफ जा रहा है और थोड़ा घुमा भी ले रहा है। तो ऐसे व्यक्ति में सूर्य के गुण आते हैं। ऐसा व्यक्ति थोड़ा वीर स्वभाव का होता है। ऐसा व्यक्ति रिस्क लेने से कभी नहीं डरता, जेब में एक लाख हो दस लाख हो, रिस्क रिस्क लेना ऐसे व्यक्ति की एक नॉर्मल हैबिट होती है।
ये जो डिस्टेंस है, ये जो गैप है, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट और बहुत ही कम हाथों में पाया जाता है। जब ऐसा गैप होता है तो व्यक्ति की सोच काफ़ी अलग होती है, अलग दर्जे की सोच होती है, हर चीज़ को अलग नज़रिए से देखते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आपको बताऊँ कि ये सौ लोगों के ग्रुप में खड़े हैं और 99 इनसे आके कहें कि हमें राइट जाना है, तो ये अपना दिमाग लगा के लेफ्ट चले जाते हैं। कुछ ऐसी थिंकिंग प्रोसेस होती है इनकी। इनके जो हुसूल होते हैं, इनके जो पर्सपेक्टिव होते हैं, वो आम आदमियों से काफ़ी ज़्यादा अलग होते हैं। इसी के साथ साथ अगर इनकी हम हृदय रेखा देखेंगे तो काफ़ी मोटी है बीच में से, तो झंझटों भरा जीवन रहेगा। जो भी ऐसा काम करेंगे उसमें सुबह ही लग जाएंगे और शाम को इनको सांस लेने को समय मिलेगा। ये रेखाएं दिखाती हैं ऐसा इंसान सेवाभावी होता है, मित्रों रिश्तेदारों को पैसा देंगे जो कि वापस लौट कर नहीं आएगा। इसी के साथ साथ और ये रेखा इनके हाथ में नई बनी है और ये रेखा इनके कैरेक्टर के बारे में काफ़ी कुछ दिखा रही है। ये रेखा जब बन जाए, जब भी कोई रेखा आपकी मस्तिष्क रेखा यानी व्यक्ति की दिमागी क्षमता यानी व्यक्ति कितना सोच सकता है उसकी क्षमता को दिखाने वाली रेखा आपकी अंतरात्मा यानी आपकी हृदय रेखा से मिल जाए तो ऐसा व्यक्ति बहुत बड़ा गुप्तचर होता है। यानी ऐसा व्यक्ति अपना भेद कभी किसी को नहीं बताता, ऐसा व्यक्ति कभी दूसरे का भेद भी नहीं खोलता है। इसी के साथ साथ ऐसे व्यक्ति अपनी गुप्त बातें, अपने गुप्त संबंध, अपनी गुप्त चीज़ें अपने अंतिम समय में भी अपने परिवार को नहीं बताते हैं। बहुत बड़े लेवल के गुप्तचर होते हैं ऐसे व्यक्ति। ऐसे व्यक्तियों को गुप्त बातें रखना पसंद होता है। ऐसे व्यक्ति के जो सीक्रेट्स होते हैं वो इस तरह के होते हैं कि वो कभी भी किसी को भी नहीं बताते हैं और ऐसा व्यक्ति दूसरे का भेद भी कभी नहीं खोलता। जैसे कि अगर आपने इनको अपना भेद बताया तो ये कभी भी उस राज को राज ही रखेंगे, कभी नहीं खोलेंगे। अगर माइंड लाइन काफ़ी अच्छी तो व्यक्ति की दिमागी क्षमता काफ़ी बढ़िया है, काफ़ी इंटेलिजेंट किस्म का व्यक्तित्व होगा, हर चीज़ को बोलने से पहले समझते होंगे, सही जगह पर सही बात बोलना ऐसे व्यक्ति की आदत होती है। बाकी इनकी हार्ट लाइन काफ़ी बढ़िया है, माइंड लाइन भी बढ़िया है। अब चलते हैं इनकी जीवन रेखा की तरफ। स्टार्टिंग में जीवन रेखा काफ़ी ज़्यादा क्रॉस लग रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा फैली हुई है, तो बचपन में जिस तरह का जीवन जीना चाहते होंगे वैसा नहीं जी पाए होंगे, थोड़ा बहुत संघर्ष देखना पड़ा होगा। इसी के साथ साथ अगर हम देखें कि एक काफ़ी बड़ी राहु रेखा इनके जीवन में जा रही है और ये ये राहु रेखा नहीं है, ये राहु रेखा नहीं है। जब ऐसी रेखा होती है और ये शनि पर्वत तक चली जाए तो व्यक्ति को स्टॉक मार्केट, जुआ या सट्टा से अचानक धन लाभ होता है। ये एज है इनकी लगभग मेरे हिसाब से ट्वेंटी सेवन से ट्वेंटी नाइन या थर्टी के बीच। इस एज में इनको स्टॉक मार्केट, जुआ, सट्टा, इन सारी चीज़ों से काफ़ी बड़ा धन लाभ होगा।
इसी के साथ साथ इस एरिया में अगर आप देखेंगे, यहाँ से यहाँ के बीच जीवन रेखा है ही नहीं। तो ऐसा व्यक्ति इस एज में कंफ्यूज रहता है, ऐसा व्यक्ति प्लानिंग तो बहुत करेगा, लेकिन ऐसा व्यक्ति का जीवन एक इस समय पर भूल भुलैया जैसा होता है कि भूल भुलैया में चले और वापस आकर वहीं खड़े हो गए। तो थोड़ा बहुत कन्फ्यूज़न इस एज में रहेगा थर्टी के आसपास, उसके बाद जीवन रेखा निकल रही है, लेकिन इस पर राहु रेखाओं के वार हो रहे हैं तो थोड़ी बहुत दिक्कत परेशानी रह सकती है। लेकिन उसके बाद जीवन रेखा चली, काफ़ी अच्छी चली और उस पर अच्छी और उस पर शुभ निशान दिखने शुरू हो गए। एक ट्रायंगल प्रॉपर्टी का संकेत है, प्रॉपर्टी आएगी इनके जीवन में, या फिर बड़ा इन्वेस्टमेंट होगा। फिर एक और बड़ा ट्रायंगल, बड़ी प्रॉपर्टी आएगी या बड़ा इन्वेस्टमेंट करेंगे जिससे कि इनको जीवन भर लाभ मिलेगा। और इनकी जीवन रेखा पर आगे कोई भी राहु रेखा नहीं है और कोई भी ऐसी बड़ी वाली दिक्कत नहीं है। एक साठ में बहुत बड़ा ऑफशूट है, जब ऐसा ऑफशूट होता है तो व्यक्ति को बड़े लेवल का फ़ायदा होता है, यानी करोड़ों का फ़ायदा होता है। और ये जो रेखा है चंद्र पर्वत की तरफ देख रही है, ऐसे व्यक्ति को बाहर घूमना फिरना पसंद होता है, ऐसा व्यक्ति घर में नहीं टिक पाता। और इधर ये भी शो करता है कि इनका भाग्योदय घर से दूर मुझे दिखाई दे रहा है। बाकी इनके हाथ में कोई भी मेजर दिक्कत नहीं है, जो भी प्रॉब्लम थी, परेशानी थी, वो मैंने वीडियो में बता दी। मैं आशा करता हूँ कि इनके उनके सवालों के जवाब मिल गए होंगे। हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन का बेल आइकन जरूर दबा दें, जिससे हमारी आने वाली सारी वीडियोस के अपडेट सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।